हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंकित और सभी स्वागत है आपके चैनल study kul में। आज है 15 सितंबर 2022 और आज के दिन से Current Affairs के जितने ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के Current Affairs की पीडीएफ फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको daily current affairs की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जोआओ लोरेंको किस देश के दोबारा राष्ट्रपति बने हैं? तो अभी अंगोला देश के जोआओ लोरेंको ये दोबारा राष्ट्रपति बने हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं जोआओ लोरेंको और ये अंगोला देश के दोबारा राष्ट्रपति बने हैं। अब ये अंगोला देश के बने हैं, तो आप इस मैप में देखिए, ये है अंगोला देश और ये है अंगोला देश का फ्लैग। अंगोला की राजधानी क्या है? लुआंडा। अंगोला की करेंसी का नाम है अंगोलाई क्वांजा। अंगोला की राजभाषा क्या है? पुर्तगाली। अंगोला की संसद क्या नाम है? National people's assembly. और वर्तमान में अंगोला के राष्ट्रपति कौन है? ये तो यही बने हैं जोआओ लोरेंको। और वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? बोनिटो डिसूजा। तो इतना आप अंगोला देश के बारे में याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था द्वारा वित्तीय मध्यस्थ कोष को औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया है? तो अभी वर्ल्ड बैंक द्वारा महामारी की रोकथाम के लिए वित्तीय मध्यस्थ कोष को औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अभी इसे वर्ल्ड बैंक ने लॉन्च किया है। तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई? 1944 में। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में। और वर्तमान में वर्ल्ड बैंक में 189 देश आईबीआरडी सदस्य हैं और 174 देश आईडीए सदस्य हैं। और वर्तमान में वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन है? डेविड मालपास। और वर्तमान में एमडी एंड सीएफओ कौन है? अंशुला कांत। अच्छा, वर्ल्ड बैंक की आदर्श वाक्य यानी मोटो क्या है? Working for a world free of poverty. और ये है वर्ल्ड बैंक का लोगो। तो इतनी जानकारी आप वर्ल्ड बैंक के बारे में याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने समान नागरिक संहिता पर एक समिति का गठन किया है? तो अभी उत्तराखंड राज्य सरकार ने समान नागरिक संहिता पर एक समिति का गठन किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब इसे उत्तराखंड ने गठन किया है। तो आप इस मैप पे देखिए, ये है उत्तराखंड। अच्छा, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश इन दो राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है और चाइना और नेपाल इन दो देशों के साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? उत्तराखंड की दो राजधानी है, देहरादून और गैरसैंण। देहरादून विंटर कैपिटल है और गैरसैंण समर कैपिटल है।
उत्तराखंड का गठन कब हुआ? 9 नवंबर 2000 में। उत्तराखंड में लोकसभा की पाँच सीटें हैं, राज्यसभा की तीन सीटें हैं और विधानसभा की इकहत्तर सीटें हैं और उत्तराखंड में कुल तेरह जिले हैं। वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी। राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह। और मुख्य न्यायाधीश कौन है? विपिन सांगी। उत्तराखंड का राजकीय पशु क्या है? कस्तूरी मृग। राजकीय पक्षी क्या है? हिमालय मोनाल्ड। राजकीय वृक्ष क्या है? बुरांसो। राजकीय पुष्प यानी फूल क्या है? ब्रह्मा कमल। और राजकीय खेल क्या है? फुटबॉल। उत्तराखंड में कौन कौन से नेशनल पार्क है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, तो इसका पुराना नाम पूछ लिया जाता है, तो इसका पुराना नाम है हैली नेशनल पार्क और इसका अभी नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क भी रख दिया है। तो इतना आप इसके बारे में याद रखें। उत्तराखंड में नंदा देवी नेशनल पार्क है, राजा जी नेशनल पार्क है, गंगोत्री नेशनल पार्क है। उत्तराखंड में फूलों की घाटी है और गोविंद पशु विहार है। उत्तराखंड में कौन कौन से फेमस डांस है? छपेली, छोलिया, कंजरी, कुमायूं, झौरा, गढ़वाली, रासलीला और हारुल। उत्तराखंड में कौन कौन सी लेक है? नैनीताल लेक है, भीमताल लेक है, सातताल लेक है, देवताल लेक है, खुरपाताल लेक है, राकसताल लेक है और मालाताल लेक है। आप उत्तराखंड की सभी लेकों को एक ट्रिक से याद कर सकते हैं। देखिए, आप सबके पीछे ताल आ रहा है, तो बस आप जैसे भी देखेंगे पेपर में कि किसी भी लेक के पीछे ताल लिखा हो तो वो उत्तराखंड की लेक होएगी। उत्तराखंड में कौन कौन से फेमस डैम है? टिहरी बांध है, धौली गंगा बांध है, रामगंगा बांध है, किसाऊ बांध है और लखवाड़ बांध है। उत्तराखंड में कौन कौन से मंदिर है? केदारनाथ है, बद्रीनाथ है, मुक्तेश्वर नैना देवी है, गंगोत्री मंदिर है और यमुनोत्री मंदिर है। उत्तराखंड में कौन कौन से फेस्टिवल मनाए जाते हैं? हरेला पर्व मनाया जाता है, फूलदेही त्यौहार मनाया जाता है और खतड़ुआ त्यौहार मनाया जाता है। तो इतनी जानकारी आप उत्तराखंड के बारे में याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अगस्त महीने के ICC player of the month कौन बने हैं? तो अभी जिम्बाब्वे के सिकंदर राजा और ऑस्ट्रेलिया की तैलिया मैग्या, ये दोनों अगस्त महीने के ICC player of the month बने हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं जिम्बाब्वे के सिकंदर राजा और ये हैं ऑस्ट्रेलिया की तहलिया मैकग्रा और यही दोनों अभी अगस्त महीने के ICC player of the month बने हैं। अब आईसीसी, तो आईसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। हिंदी में इसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कहते हैं। आईसीसी की स्थापना कब हुई? 15 जून 1909 में। आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दुबई में। और वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले। और सीईओ कौन है? जियोफ अलार्डिस। अच्छा, आईसीसी का आदर्श वाक्य यानी मोटो क्या है? क्रिकेट फॉर गुड। और ये है आईसीसी का लोगो।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में भारतीय ड्रोन प्रौद्योगिकी के पहले प्रोटोटाइप का अनावरण किसने किया है? तो अभी वर्तमान में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी। इन्होंने ड्रोन के जरिए मानव अंगों को अस्पताल पहुंचाने के लिए भारतीय ड्रोन प्रौद्योगिकी के पहले प्रोटोटाइप का अनावरण किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं नितिन गडकरी जो कि वर्तमान में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं और इन्होंने ही भारतीय ड्रोन प्रौद्योगिकी के पहले प्रोटोटाइप का अनावरण किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेवियर मारियास का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो जेवियर मारियास ये स्पेनिश के प्रसिद्ध लेखक थे और इन्हीं का भी हाल ही में निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं जेवियर मारियास और इनका सत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है और ये एक स्पेनिश के प्रसिद्ध लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिबी जॉर्ज को किस देश में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी सिबी जॉर्ज को जापान में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं सिबी जॉर्ज और इन्हीं को जापान देश में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। अब इन्हें जापान में नियुक्त किया गया है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है जापान और ये है जापान का फ्लैग। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या नाम है? जापानी येन। जापान की राजभाषा क्या है? जापानी। जापान की संसद क्या नाम है? डायट। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी गई है, तो आप याद रखिएगा कि जापान की संसद क्या नाम है? डायट। जापान के वर्तमान में सम्राट कौन है? नारुहितो। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? फुमियो किशिदा। अच्छा, भारत और जापान के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? धर्मा गार्डियन, सहयोग खैजिन, सुनियो मैत्री और जिमिक्स। ये चार इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है जो भारत और जापान देश के बीच में होती है। इनके बारे में आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दसवें सीमा अवार्ड 2022 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो अभी पुष्पा द राइज को दसवें सीमा यानी South Indian International Movie Award 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अच्छा, इस दसवें सीमा अवार्ड 2022 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? अल्लू अर्जुन को। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला है? पंजा वैष्णव तेजो को। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने धरती पर चाँद स्थापित करने के लिए मून वर्ल्ड रिजॉर्ट बनाने की घोषणा की है? तो अभी यूएई ने धरती पर चाँद स्थापित करने के लिए मून वर्ल्ड रिजॉर्ट बनाने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इस इमेज में देखिए, कुछ इस प्रकार होगा मून वर्ल्ड रिजॉर्ट, जो कि ये पाँच बिलियन डॉलर में बन के तैयार होगा और इसको बनने में चार साल लगेंगे। अच्छा, ये बनाया क्यों जा रहा है? तो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ये यूएई मून वर्ल्ड रिजॉर्ट बना रहा है और इसकी ऊंचाई 735 फीट होएगी। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में आप याद रखें। अब ये यूएई बना रहा है तो आप इस मैप में देखिए, ये है यूएई और ये है यूएई का फ्लैग। यूएई की राजधानी क्या है? Abu Dhabi. यूएई की करेंसी क्या नाम है? यूएई दिरहम। यूएई की राजभाषा क्या है? अरबी। यूएई की सबसे बड़ा शहर कौन सा है? दुबई। और वर्तमान में यूएई के राष्ट्रपति कौन है? मोहम्मद बिन जायद अल नायान। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम। अच्छा, भारत और यूएई के बीच में कौन-कौन सी डिफरेंट एक्सरसाइज होती है? डेजर्ट ईगल और गल्फ स्टार, इन दोनों को आप याद रखें। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में भारत के सोलहवें महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल कौन बनेंगे? तो अभी मुकुल रोहतगी ये भारत के सोलहवें महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल बनेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये है मुकुल रोहतगी और ये अब भारत के सोलहवें महान्यायवादी बनेंगे। अच्छा, ये किसका स्थान लेंगे? तो के के वेणुगोपाल का स्थान लेंगे और सोलहवें महान्यायवादी बनेंगे। अच्छा, आर्टिकल 76 के तहत कौन से आर्टिकल 76 के तहत भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सिनेमा पर्यटन नीति 2022 लॉन्च की है? तो अभी गुजरात राज्य सरकार ने सिनेमा पर्यटन नीति 2022 लॉन्च की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। और इसका उद्घाटन गुजरात के सीएम भूपेंद्र भाई पटेल ने किया है और इस उद्घाटन के समय एक्टर अजय देवगन भी उपस्थित थे, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ के राष्ट्रीय अध्यक्षों की बाईसवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो अभी उज्बेकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ के राष्ट्रीय अध्यक्षों की बाईसवीं बैठक आयोजित हुई है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये बैठक उज्बेकिस्तान में आयोजित हुई है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है उज्बेकिस्तान और ये है उज्बेकिस्तान का फ्लैग। उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद। उज्बेकिस्तान की करेंसी क्या नाम है? उज्बेकिस्तान सोम। उज्बेकिस्तान की राजभाषा क्या है? उज्बेक। उज्बेकिस्तान की संसद क्या नाम है?
ओली मजलिस। और वर्तमान में उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति कौन है? शौकत मिर्जियोयेव। कौन है? शौकत मिर्जियोयेव। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? अब्दुल्ला अरीपोवी। कौन है? अब्दुल्ला अरीपोवी। अच्छा, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? दस्तलिक। ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहाँ पर पर्वत प्रहार नामक सैन्य अभ्यास किया है? तो अभी लद्दाख में भारतीय सेना ने लगभग चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर इस पर्वत प्रहार नामक सैन्य अभ्यास को किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब इस सैन्य अभ्यास को भारतीय सेना ने किया है तो भारतीय सेना की स्थापना कब हुई? एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। भारतीय सेना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज पांडे। अच्छा, सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को। और भारतीय थल सेना यानी इंडियन आर्मी का मोटो क्या है? सेवा परमो धर्म। और ये है भारतीय सेना का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? तो अभी हरियाणा के राखीगढ़ी में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस ये मनाया क्यों जाता है? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में देवनागरी लिपि में हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा घोषित किया गया था, इसीलिए हर साल 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 2022 की राष्ट्रीय हिंदी दिवस की थीम है भारतीय उपमहाद्वीप के सभी लोग हिंदी समझें और विदेशों में भी इसका प्रसार और प्रचार करें। अब ये इम्पोर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 11 सितंबर को 9-11 स्मरण दिवस और राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया है। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया है। 9 सितंबर को हिमालय दिवस और विश्व ईवी दिवस मनाया गया है। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया है। 7 सितंबर को ब्राज़ील स्वतंत्रता दिवस और नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया है। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया है। 3 सितंबर को गगनचुंबी इमारत दिवस और अंतर्राष्ट्रीय गिग जागरूकता दिवस मनाया गया है। और 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया है। और 1 से 7 सितंबर तक राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया गया है। तो इतना आप सितंबर मंथ के इम्पोर्टेंट डे के बारे में याद रखें।
और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था, हाल ही में कर्तव्य पथ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की कितने फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो अभी 28 फुट ऊंची कर्तव्य पथ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने प्रोजेक्ट 17 ए के तीसरे स्टील फ्रिगेट आईएनएस तारागिरी को कहाँ लॉन्च किया है? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से एक राइट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और हो सके तो इस क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में करिएगा, क्योंकि मैं आपसे हर बार बोलता हूँ, जिन क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में दे देते हैं फिर आप उन्हें कभी नहीं भूलते हैं। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ एजुकेशन चैनल वाले में जो भी टेलीग्राम, व्हाट्सअप, हर जगह इस वीडियो को शेयर करके आएँ। अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पर भी जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर मैं daily current affairs के क्विज पोस्ट करता हूँ, जिन्हें सॉल्व करके आप अपने daily current affairs को मजबूत कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए और Current Affairs की वीडियोस आप सबसे पहले देख पाएँ।